पाखी उठाएगी पार्टी का फायदा और वो विनायक को लेके हमेशा के लिए चली जाएगी।
India Forums Hindi को और घंटी के निशान को दबाएं ताज़ा खबरों के लिए।
ये ट्विस्ट तो आप देख ही रहे हैं कि विनायक एक प्रतियोगिता में भाग लेता है। हम आपको बता दें, विनायक उस प्रतियोगिता में जीतता भी है और वो बनाता है यशोदा मैया और कृष्णा की तस्वीर और वो यहाँ पर अपनी माँ को यानी कि पाखी को बहुत इम्प्रेस कर लेता है। यहाँ लोग पूछते हैं कि आखिर तुमने ये फोटो क्यों बनाई है, तो बताता है कि चूंकि मैं एक एडॉप्टेड बच्चा हूँ इसलिए मेरी माँ मेरी यशोदा है और इसीलिए मैं उन्हें बहुत प्यार करता हूँ। यहाँ पर वो प्रतियोगिता जीत जाता है और इसी खुशी में पाखी और पूरा परिवार एक छोटी सी पार्टी ऑर्गेनाइज करता है। वहीं आप देखेंगे जहां पर स्कूल में ये प्रतियोगिता चल रही है, पाखी दो मिनट के लिए फैमिली से कहती है कि मैं वॉशरूम होके आती हूँ और वहां पर कोई अनजान इंसान, जो मैंने आपको बताया था कि एक मिस्ट्री मैन है जो पाखी को लगातार इस सच को बताना चाहता है। उसने घर में भी पत्थर फेंक कर वो कागज फेंका था, लेकिन वो पाखी को नहीं मिल पाया। आज पाखी के बैग में वो लेटर डालता है जिसमें ये लिखा है कि विनायक सई और विराट का बेटा है, तुम्हारा नहीं। ये जल्द ही पाखी को वो लेटर मिलेगा, वो पता चल जाएगा और वो विनायक को लेके हमेशा हमेशा के लिए यहाँ से चली जाएगी, क्योंकि पाखी को इस बात का पता है कि सई चुप बैठने वालों में से बिल्कुल नहीं है, वो जल्द ही विनायक को उससे छीन लेगी और इसीलिए पाखी इस पार्टी का फायदा उठाएगी। और यहाँ पर यहाँ आने से पहले वो चूंकि विनायक को लेके बाहर गई है शॉपिंग के लिए, यहाँ आने से पहले वो विनायक को लेके हमेशा हमेशा के लिए कहीं चली जाएगी। अब विराट अपने बेटे को कैसे ढूंढता है और सई इन सारी चीजों का ब्लेम विराट पर लगाएगी। सब कुछ विराट कैसे ठीक करता है, सई को अपना बेटा कैसे मिलता है, ये सारी अपडेट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।